Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप सबके साथ Rock Cycle डिस्कस करूंगी। रॉक्स तो आप सबने देखी होंगी, जिनको हम अपनी लोकल लैंग्वेज में चट्टान बोलते हैं। तो आज हम उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले तो इनकी हम टाइप्स पढ़ेंगे कि कितने टाइप्स की रॉक्स होती हैं। आप सबने कई बार अलग-अलग तरह की रॉक्स देखी होंगी, हमने घर में भी कई बार यूज़ की हैं, लेकिन वो टाइप्स क्या हैं मुझे लगता है कि कईयों को नहीं पता होगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास थ्री टाइप्स की रॉक्स हैं। इग्नियस रॉक्स, जिनको हम प्राइमरी रॉक्स भी बोलते हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स, और नेक्स्ट जो है वो है मेटामॉर्फिक रॉक्स। अब हम वन बाय वन इन रॉक्स को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले इग्नियस रॉक्स। तो जो इग्नियस रॉक्स हैं वो मैग्मा के इरप्ट होने से, वोल्केनो के इरप्ट होने से मैग्मा के ठंडे होने पर बनती हैं और इसकी टू टाइप्स होती हैं, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स और एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स। तो जो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स है वो क्रस्ट के अंदर बनती है और ये ज़्यादा यूज़फुल होती है, और जो एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स है वो क्रस्ट के सरफेस के ऊपर बनती है। जब लावा ठंडा हो जाता है तो उससे जो फॉर्म हुई रॉक है उसको हम एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक बोलते हैं। तो ये जो दोनों टाइप्स हैं ये आपकी इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स और एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स हैं। इसके बाद हमारे पास इग्नियस रॉक्स के कई एग्जाम्पल हैं। अब है सेडिमेंट्री रॉक्स। तो सबसे पहले तो सेडिमेंट्री रॉक्स नाम से ही क्लियर हो रहा है, आप सबको सेडिमेंट्स तो पता होंगे। ठीक है, तो जो सेडिमेंट्स हैं उनके डिपॉजिट होने की वजह से ये सेडिमेंट्री रॉक्स की फॉर्मेशन होती है। ये बहुत ज़्यादा लेंथी लॉन्ग प्रोसेस है और इसमें ही जो है वो फॉसिल फ्यूल, फॉसिल हमें प्राप्त होते हैं। कई बार ये क्वेश्चनिंग आती है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो फॉसिल्स हैं वो किस रॉक में फाउंड होते हैं, तो वो सेडिमेंट्री रॉक्स में फाउंड होते हैं। क्योंकि जब सेडिमेंट डिपॉजिट होते हैं तो सेडिमेंट की एक लेयर के ऊपर कई बार क्या है, प्लांट्स के जो, अ, प्लांट्स के फॉसिल्स हैं वो वहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं और इस तरह से सेडिमेंट्री रॉक्स में ही हमें जो है वो फॉसिल्स फाउंड होते हैं। इसमें कई तरह के फॉसिल्स हो सकते हैं। आप लोगों को इसमें प्लांट्स के, एनिमल्स के और कई प्रीशियस स्टोन्स, मतलब हर चीज़ जो है ज़्यादातर फॉसिल्स हमें सेडिमेंट में ही प्राप्त होते हैं। और हमारे पास जो सेडिमेंट्री रॉक्स हैं उसके भी कई एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट है मेटामॉर्फिक रॉक्स। अब जो मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं ये सेडिमेंट्री और इग्नियस रॉक्स से ही बनती है, लेकिन कैसे, हीट और प्रेशर की वजह से। कई बार क्या होता है कि बहुत अधिक हीट और प्रेशर की वजह से रॉक्स अपनी फीचर्स को चेंज कर देती हैं और फीचर्स को चेंज करने के बाद वो दूसरी रॉक में ट्रांसफ़र हो जाती हैं और इस तरह से जो हीट और प्रेशर से चेंज हुई रॉक्स हैं उनको हम मेटामॉर्फिक रॉक्स बोलते हैं। तो इस तरह से ये जो Rock Cycle है ये कंप्लीट होता है। मैग्मा से आपका इग्नियस रॉक्स, फिर सेडिमेंट से सेडिमेंट्री और हीट और प्रेशर से जो चेंज हुई रॉक्स हैं उनसे जो है मेटामॉर्फिक रॉक्स बनती हैं और मेटामॉर्फिक रॉक्स से फर्दर जो है वो मैग्मा बनता है और इसी तरह से जो हमारा Rock Cycle है वो कंप्लीट हो जाता है। Thanks for watching.